दर्शकों, आज हम बात करने जा रहे हैं फल की। फल में आज हम बात करेंगे संतरा की। संतरा एक फल है। संतरे को हाथ से छीलने के बाद पेशियों को अलग करके चूस कर खाया जा सकता है। संतरे का रस निकाल कर पिया भी जा सकता है। संतरा ठंडा तन और मन को प्रसन्नता देने वाला है। उपवास और सभी रोगों में संतरा दिया जा सकता है। जिनकी पाचन शक्ति खराब हो, उनको नारंगी का रस तीन गुने पानी में मिलाकर देना चाहिए। एक व्यक्ति को एक बार में एक या दो नारंगी लेना पर्याप्त है। एक व्यक्ति को जितने विटामिन सी की आवश्यकता होती है, वह एक नारंगी प्रतिदिन खाते रहने से पूरी हो जाती है। खांसी, जुकाम होने पर नारंगी के रस का एक गिलास नित्य पीते रहने से भी लाभ होता है। स्वाद के लिए इसमें नमक या मिश्री डालकर भी पी सकते हैं। वैसे तो संतरा एक स्वास्थ्यवर्धक फल है, क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में विटामिन सी होती है, लोहा और पोटेशियम भी काफ़ी होता है। संतरे की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि इसमें विद्यमान फ्रुक्टोज, डेक्सट्रोज, खनिज एवं विटामिन शरीर में पहुँचते हैं, पहुँचते ही ऊर्जा देना प्रारंभ कर देते हैं। संतरे के सेवन से शरीर स्वस्थ रहता है, चुस्ती फुर्ती बढ़ती है, त्वचा में निखार आता है तथा सौंदर्य में वृद्धि होती है। संतरे का एक गिलास रस तन मन को शीतलता प्रदान कर थकान एवं तनाव दूर करता है। हृदय तथा मस्तिष्क को नई शक्ति व ताजगी से भर देता है। पेचिश की शिकायत होने पर संतरे के रस में बकरी का दूध मिलाकर लेने से काफ़ी फायदा मिलता है। संतरे का नियमित सेवन करने से बवासीर की बीमारी में भी लाभ मिलता है। रक्त स्राव को रोकने की इसमें अद्भुत क्षमता होती है। तेज बुखार में संतरे के रस का सेवन करने से तापमान कम हो जाता है। इसमें उपस्थित साइट्रिक अम्ल मूत्र रोगों और गुर्दा रोगों को दूर करता है। दिल के मरीज को संतरे का रस शहद मिलाकर देने से आश्चर्यजनक लाभ मिलता है। संतरे के सेवन से दांतों और मसूड़ों के रोग भी दूर होते हैं। छोटे बच्चों के लिए तो संतरे का रस अमृत तुल्य है। उन्हें स्वस्थ व हष्ट-पुष्ट बनाने के लिए दूध में चौथाई भाग मीठे संतरे का रस मिलाकर पिलाने से यह एक आदर्श टॉनिक का काम करता है। जब बच्चों के दांत निकलते हैं तब उन्हें उल्टी होती है और हरे पीले दस्त लगते हैं। उस समय संतरे का रस देने से उनकी बेचैनी दूर होती है तथा पाचन शक्ति भी बढ़ जाती है। पेट में गैस, अपच, जोड़ों का दर्द, उच्च रक्तचाप, गाठिया, बेरी बेरी रोग में भी संतरे का सेवन बहुत कुछ लाभकारी होता है।
संतरे का सेवन जहाँ जुकाम में राहत पहुंचाता है, वहीं सूखी खांसी में भी फ़ायदा करता है। यह कफ को पतला करके बाहर निकालता है। संतरे के सूखे छिलकों का महीन चूर्ण गुलाब जल या कच्चे दूध में मिलाकर पीसकर आधे घंटे तक लेप लगाने से कुछ ही दिनों में चेहरा साफ, सुंदर और कांतिमान हो जाता है। कील मुहासे, झाइयों व सांवलापन भी दूर होता है। संतरे के ताज़े फूल को पीसकर उसका रस सिर में लगाने से बालों की चमक बढ़ती है, बाल जल्दी बढ़ते हैं और उसका कालापन बढ़ता है। संतरे के छिलके से तेल निकाला जाता है। शरीर व इस तेल की मालिश करने से मच्छर आदि नहीं काटते। बच्चे, बूढ़े, रोगी और दुर्बल लोगों को अपनी दुर्बलता दूर करने के लिए संतरे का सेवन अवश्य करना चाहिए। संतरे के मौसम में इसका नियमित सेवन करते रहने से मोटापा भी कम होता है और बिना डाइटिंग किए ही आप अपना वज़न कम कर सकते हैं। इस तरह संतरा सेहत को ही नहीं, खूबसूरती को भी संवारता है। हमेशा पके व मीठे संतरे का ही सेवन करना चाहिए।